नमस्कार दोस्तों बाला ब्रेकिंग नियूज में आपका स्वागत है हरियाना में करोना के इलाज को लेकर जहां हरियाना सरकार ने जो करोना की टेस्टिंग है उसके रेट तैग कर दिये हैं वहीं अब करोना के नाम पर प्राइवेट अस्पताल जो है जो करोना के इलाज के नाम पर बड़े बड़े पैकेजों के नाम पर जंता को लूट रहे हैं उस चीज पर भी हरियाना सरकार नकेल कसने जा रही है जी हाँ अब हरियाना सरकार प्राइवेट अस्पतालों में करोन प्रेश दे दिये गई हैं कि जो रेट सरकार ने तै किये हैं उससे एक रुपया भी फालतुन नहीं लिया जाएगा इस मामले की जानकारी आज हमें हरियाना के स्वास्थे मंत्री अनिलविज ने दी और उन्हें बताया कि इस पूरी प्रक्रिया में जो एनने बीएच से अप सीजन के साथ क्या रेट होंगे इन सभी चीजों का एक जो रेट है वो सरकार ने तै कर दिया है जिसके बाद अब जो पूरा निचोड निकल कर सामने आया हो यह है कि सरकार ने 8,000 से लेकर 18,000 रुपे तक का जो रेट है वो निर्धारित किया है ऐसे में अब यह कहना गलत नहीं होगा कि अब यह अस्पतालों में जो करोना टेस्टिंग के नाम पर लगातार खबरें आ रही थी कि लूट मचाई जा रही है उस पर नकेल कस दी गई है ऐसे में अगर करोन रेट हस्पिताल इस करोना काल में मरीजों को जैदा परिशान ना कर सके है इसलिए हमने रेट तै कर दिये हैं ने बी एच हस्पिताल के कितने होंगे नोन ने बी एच के कितने होंगे विद ऑक्सिजन कितने रेट होंगे विद वेंटिलेटर कितने रेट होंगे कुल मलाके आठ हजार से लेके अठारा हजार तक हमने ये रेट तै कर दिये हैं और कोई भी हस्पिताल चोटा बड़ा जो मर्जी हो इससे ज्यादा रेट चार्ज नहीं कर सके उनिपत में हुए शराब घोटाले में सरकार की जमकर किरकरी हुई थी इस मामलों के लेकर विपक्षियों ने भी काफी सवाल खड़े किये तो और उसके बाद हरियाना सरकार ने इस मामले की जाद जो है वो हाई लेवल कमेटी यानि के SCT बनाकर उसे सौप दी थी और उसक इसके गुदाम में रखी गई शराब थी जो चोरी हुई थी इस मामलों के लेकर जब हरियाना के ग्रही मंत्री अनिल्विच से हमने बात चीत की तो विजने साफतोर पर कहा कि वो इस मामले में अभी कोई भी टिपनी याब कोई भी ब्यान नहीं देना चाहते इसका कारण पुछे जाने पर विजने साफतोर पर कहा है कि इस पूरे मामले की जाच SET की सोंपी गई है और वो SET जो है उसमें ADGP लेवल के अधिकारी है एक्साइज भी भाग की कमिशनर तक के उसमें शामिल है कहीं और आला धिकारी उसमें शामिल है अगर जाच पूरी होने से पहल है प्रणाली उनकी जो काम करने का तरीका है उनका जो रुत्वा है उस पर कहीं नगें प्रशन चिन होगा जब तक SIT की रिपोर्ट नहीं आ जाती है मैं इस पर अपनी कोई जजमेंट नहीं देना चाहूँगा जब हमने कनौन के ताहित बकाइदा S.E.D. कठित की है तीन वरिष्ट अधिकारी हैं हमने T.C. गुपता की अधिक्स्ता में कमेटी बनाई है जिसमें एक्साइज की कमिशनर भी है और पुलिस से भी A.D.G.P. रेंग के अधिकारी अकील मुहमद को लगाए गया है तो उनकी रिपोर्ट आने से पहले किसी परकार की कोई जजमेंट देना तो उस कमेटी के अस्तितव पर प्रसंचिन लगाने के समान है इसलिए मैं नहीं बोलूँगा अब उन्होंने अपने कोटे का एक बनाना है अगर वो बनाना चाह रहे हैं तो ठीक बात है आप देखते रहे हैं हमारी खबरें हमारे फेस्बुक पेज अंबाला ब्रेकिंग न्यूस पर और हमें यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब कीजिए हम इसी तरह अपडेट्स लेकर आपके सामने हाजिर होते रहेंगे